Good morning my dear student, myself Alok, welcome to my channel. Student, हम डिस्कस कर रहे थे क्लास इलेवन का first chapter that is basic concept of chemistry. मुझे उम्मीद है आप सभी ने इससे रिलेटेड एट वीडियोस देख लिए होंगे। अगर आप में से किसी ने पहले इसके एट वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप पहले उसको देख लीजिएगा। करेक्ट स्टूडेंट? तो स्टूडेंट आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं <clears throat> कुछ questions related to formulas which we have learned in previous videos. मैंने यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस लिखे हुए हैं जिन्हें हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। ये सारे क्वेश्चन स्टूडेंट को हम सॉल्व कर सकते हैं with help of conversion diagram. Correct? तो पहले हम कन्वर्जन डायग्राम को समझ लेते हैं, उसके बाद फिर हम एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। क्लियर? तो स्टूडेंट ये जो डायग्राम बना रखा है इसी को मैं क्या कह रहा हूँ, कन्वर्जन डायग्राम कह रहा हूँ, राइट? तो इसमें थ्री एंड्स हैं। एक एंड पे volume of gas in litre लिखा हुआ है, सेकंड एंड पे लिखा हुआ है नंबर ऑफ एटम्स और मॉलिक्यूल्स, और थर्ड में लिखा है वेट इन ग्राम, और सेंटर पे क्या लिखा है स्टूडेंट, मोल। करेक्ट? तो ये कन्वर्जन जो डायग्राम है स्टूडेंट, ये जो हम थ्री फार्मूलाज हमने डिराइव किए थे प्रीवियस वीडियोस में उसके बेसिस पे ही है। तो आइए उसको रिकॉल कर लेते हैं। पहला फार्मूला था student, number of moles is equal to weight in gram divided by gram molecular mass और ग्राम एटॉमिक मास। अगर मॉलिक्यूल है तो ग्राम मॉलिक्यूलर मास से डिवाइड करेंगे, अगर एटम है तो ग्राम एटॉमिक मास से डिवाइड करेंगे। <coughs> सॉरी सॉरी सेकेंड फार्मूला था स्टूडेंट, नंबर ऑफ एटम्स या मॉलिक्यूल हो डिवाइडेड बाय क्या कर देंगे, एवोगेड्रोज नंबर से डिवाइड कर देंगे तो क्या मिल जाएगा हमें, मोल। तो सेकंड फार्मूला ये था। थर्ड फार्मूला था स्टूडेंट कि ये volume of gas in litre divide by 22.4 कर देंगे तो हमें क्या मिलेगा, मोल। तो ये जो कन्वर्जन डायग्राम स्टूडेंट ये इन्हीं तीन फार्मूले पे बेसिस है, ठीक है। तो आइए इसको देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने फर्स्ट एंड पे volume of gas in litre लिखा हुआ है। तो अभी हमने फार्मूला देखा था, अगर मेरे मुझे वॉल्यूम गिवन है और मुझे नंबर ऑफ मोल्स निकालना है तो हम क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे 22.4 से, करेक्ट। और अगर मुझे मोल्स से वॉल्यूम निकालना है तो हम मल्टीप्लाई कर देंगे 22.4 से, करेक्ट। तो यहाँ पे ये एरो ही ऐसे ही दिखा रखा है, ये जो एरो है लेफ्ट टू राइट, यहाँ पे हमने डिवाइडेड बाय 22.4 लिखा हुआ है। और अगर हमें मोल से वॉल्यूम चाहिए तो मल्टीप्लाइड बाय 22.4 करेंगे, करेक्ट।
सेकेंड एंड पे स्टूडेंट नंबर ऑफ क्या लिखा हुआ है, मॉलिक्यूल्स। तो अगर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स से हमें क्या चाहिए, मोल चाहिए, तो हम डिवाइड कर देंगे किससे, एन ए से, तो ये एरो वही शो कर रहा है, राइट। और अगर हमें मोल से नंबर ऑफ एटम्स या मॉलिक्यूल्स चाहिए तो हम मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, एवोगेड्रोज नंबर से, तो वो ये वाला एरो शो कर रहा है, करेक्ट। अगर स्टूडेंट हमारे पास वेट गिवन है और वेट से मुझे मोल्स निकालना है तो हम डिवाइड कर देंगे ग्राम मॉलिक्यूलर मास या ग्राम एटॉमिक मास से डिवाइड कर देंगे, तो वो ये वाला एरो शो कर रहा है। और अगर हमें मोल्स से वेट चाहिए तो हम मल्टीप्लाई कर देंगे ग्राम मॉलिक्यूलर मास से या ग्राम एटॉमिक मास से, तो वो ये वाला एरो शो कर रहा है, करेक्ट। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे हम conversion कर सकते हैं student from volume to mole या मोल टू वॉल्यूम या weight to mole, mole to weight या नंबर ऑफ एटम्स और molecules टू मोल या mole to number of molecules, correct student, clear. एक और जो इम्पोर्टेंट बात है स्टूडेंट, क्वेश्चन ऐसा आएगा हमें कि नम वॉल्यूम से हमें क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा, नंबर ऑफ एटम्स या मॉलिक्यूल्स, या क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा, वेट। तो स्टूडेंट वॉल्यूम से डायरेक्टली हम नंबर ऑफ एटम्स या मॉलिक्यूल्स कैलकुलेट नहीं कर सकते, ना ही वॉल्यूम से हम डायरेक्टली क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, वेट। हमें पहले क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा, मोल। मोल से हम कैलकुलेट कर सकते हैं नंबर ऑफ एटम्स, या मोल से हम क्या कैलकुलेट करेंगे, वॉल्यूम, सॉरी वेट कैलकुलेट करेंगे वॉल्यूम से, करेक्ट। कहने का ये मतलब है कि वॉल्यूम से डायरेक्टली वेट कैलकुलेट नहीं कर सकते, ना ही atom, number of atoms calculate कर सकते हैं। हमें पहले क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा, नंबर ऑफ मोल्स, उसके बाद हम नंबर ऑफ एटम्स कैलकुलेट कर सकते हैं या वेट कैलकुलेट कर सकते हैं, क्लियर। सिमिलरली स्टूडेंट क्वेश्चन अगर ऐसा आता है नंबर ऑफ एटम से हमें वॉल्यूम कैलकुलेट करना है या नंबर ऑफ एटम से वेट कैलकुलेट करना है, तो यहाँ भी हम डायरेक्टली कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं नंबर ऑफ एटम से या मॉलिक्यूल से वॉल्यूम या नंबर ऑफ एटम और मॉलिक्यूल से वेट। हमें पहले क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा, मोल्स, और मोल से फिर कैलकुलेट करना पड़ेगा वॉल्यूम, या मोल से क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा, वेट, करेक्ट। सिमिलरली अगर क्वेश्चन ऐसा आता है हमें वेट से वॉल्यूम निकालना है या नंबर ऑफ एटम्स या मॉलिक्यूल्स निकालना है, तो यहाँ भी हम डायरेक्टली कैलकुलेट नहीं कर सकते, पहले हमें क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा, मोल्स। मोल्स से हम नंबर ऑफ एटम्स कैलकुलेट कर सकते हैं, या मोल से हम क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, वॉल्यूम कैलकुलेट कर सकते हैं, करेक्ट। तो मैं यहाँ पे क्या बताना चाह रहा हूँ स्टूडेंट कि हम ऐसा समझ कह सकते हैं कि जो मोल है एक इंटरसेक्शन है। मोल क्या है, एक इंटरसेक्शन है, या हम कहें एक चौराहा है, बगैर उससे पास किए हुए हम एक एंड से दूसरे एंड पे नहीं जा सकते। मतलब हम वन से टू पे नहीं जा सकते विदाउट गोइंग टू मोल, या वन से थ्री पे नहीं जा सकते without going to mole, correct. या थ्री से वन पे नहीं जा सकते, थ्री से टू पे नहीं जा सकते without going to mole, correct, clear. तो I hope student अभी आपको समझ में आ गया होगा कि ये डायग्राम हमें कैसे हेल्प करेगा while solving the problem, correct. तो आइए अब एक एक करके प्रॉब्लम डिस्कस करते हैं। स्टूडेंट ये प्रॉब्लम्स आपको सभी खुद, खुद ही सॉल्व करनी है। मैं यहाँ पे, आ, मैंने यहाँ पे क्वेश्चन लिखा हुआ है और हम इसको डिस्कस करने जा रहे हैं। कॉपी में आप इसको खुद सॉल्व करेंगे, क्लियर। तो पहला question student, calculate the number of molecules and weight in 5.6 litre of oxygen gas. मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, क्वेश्चन क्या है, calculate the number of molecules and weight in gram of 5.6 litre O two gas. यहाँ पे एक और लिखना चाहिए था एस टी पी पे, किस पे है ये, एस टी पी पे स्टूडेंट, करेक्ट। तो ये जो वॉल्यूम 5.6 लीटर है वो किस पे, एस टी पी पे। तो आइए अब हम डायग्राम देखते हैं कन्वर्जन और इसको क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो स्टूडेंट हम कहाँ पे हैं, यहाँ पे आपको गिवन क्या है, 5.6 लीटर गिवन है, और हमें निकालना क्या है, वेट या क्या निकालना है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स। तो पहले हम वॉल्यूम से क्या निकालेंगे, मोल। कैसे निकलेगा स्टूडेंट, बाय डिवाइडिंग 22.4। तो मोल्स कितना आ गए, वन बाय फोर। अब मोल से अगर मुझे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकालना है तो हम वन बाय फोर को मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, एन ए से, करेक्ट। तो ये क्या मिल गया, number of molecules of oxygen. और अगर मुझे वेट निकालना है तो हम वन बाय फोर को मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, ग्राम मॉलिक्यूलर मास से। ऑक्सीजन का कितना होता है, 32, तो कितना आ जाएगा स्टूडेंट ये 8 ग्राम, कितना आ जाएगा, 8 ग्राम। तो आंसर क्या है स्टूडेंट इसका, एन ए बाय फोर और वेट कितना है, 8 ग्राम, करेक्ट। समझ में आया स्टूडेंट, राइट। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट। If 12.04 into 10 to the power 23 number of CO2 molecules are present, then calculate its volume at STP and its weight. मैं रिपीट कर रहा हूँ, if 12.04 into 10 to the power 23 number of CO2 molecules are present, then calculate its volume at STP and its weight. Correct? तो आइए फिर से देखते हैं हम यहाँ क्या सॉल्व करेंगे। नंबर ऑफ एटम्स या नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स गिवन है स्टूडेंट, यहाँ पे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितना गिवन है 12.04 into ten to the power 23। इसका मतलब हम यहाँ पे हैं और हमें क्या निकालना है, इससे वॉल्यूम निकालना है और वेट निकालना है। तो हम पहले क्या निकालेंगे, मोल्स डिवाइड कर देंगे 6.02 into ten to the power 23 से। तो ये जब डिवाइड करेंगे तो मोल्स कितने आएंगे स्टूडेंट, 2। अब मोल से हमें वॉल्यूम निकालना है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, 2 को मल्टीप्लाई कर देंगे किससे स्टूडेंट, 22.4 से, तो वॉल्यूम मिल जाएगा कितना, 44.8 लीटर। क्लियर। और अगर हमें मोल से क्या निकालना है, वेट निकालना है, राइट, तो हम क्या करेंगे, मॉलिक्यूलर वेट से मल्टीप्लाई कर देंगे। और यहाँ हमने क्या लिया है, सी ओ टू लिया है स्टूडेंट, तो सी ओ टू लिया हुआ है, तो सी ओ टू के मॉलिक्यूलर वेट से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो 2 मल्टीप्लाइड बाय 44, तो आस्टन कितना आएगा आंसर, 88 ग्राम। करेक्ट। तो इसमें हमने क्या कन्वर्जन किया, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल से वॉल्यूम निकाला और नंबर ऑफ मॉलिक्यूल से क्या निकाला, वेट निकाला। Correct, clear student, right. Third question देखते हैं। In 8.5 gram of NH3 gas, calculate the volume occupied by 8.5 gram of NH3 at STP and number of molecules present in it. Correct. तो इस बार हमें क्या निकालना है, 8.5 gram of NH3 gas given है, हमें उसका वॉल्यूम निकालना है एट एस टी पी और नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकालना है। तो स्टूडेंट इस बार हमें क्या गिवन है, वेट गिवन है। वेट कितना गिवन है, 8.5 ग्राम। तो वेट से हमें क्या निकालना है, वॉल्यूम निकालना है और नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकालना है। और हमने गैस कौन सी ले रखी है, अमोनिया। तो अमोनिया का मॉलिक्यूलर वेट कितना होगा स्टूडेंट, 17। तो 8.5 को हम पहले डिवाइड करेंगे किससे, 17 से, तो हमें क्या मिलेगा, मोल। तो मोल कितना मिल गया स्टूडेंट, 1/2। अब मोल मिल गया हमें, तो मोल से वॉल्यूम कैसे मिलेगा, 1/2 को मल्टीप्लाई कर दे किससे, 22.4 से, तो कितना मिला, 11.2 लीटर क्या मिल गया स्टूडेंट, वॉल्यूम मिल गया। और यही नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितना मिलता है, 1/2 को किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, एन ए से, तो हमें क्या मिल गया, नंबर ऑफ molecules मिल गए किसके, एमोनिया के, करेक्ट, क्लियर। <clears throat> तो हम तीनों CONVERSION देख चुके हैं। पहले क्वेश्चन में था VOLUME गिवन था स्टूडेंट, उससे हमें क्या निकालना था, वेट या number of molecules। Second question में क्या गिवन था, volume, sorry number of molecules given था, उससे हमें VOLUME निकालना था और वेट निकालना था। थर्ड क्वेश्चन में स्टूडेंट क्या था, वेट गिवन था, वेट से हमें VOLUME निकालना था या नंबर ऑफ क्या निकालना था, एटम्स निकालना था, करेक्ट। ये फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट क्या है, calculate the number of molecules present in 49 gram of H two S O four. तो इस बार सिर्फ हमें एक ही निकालना है, एक ही टर्म निकालना है, और वो क्या निकालना है, number of molecules which is present in 49 gram of H two S O four. तो हमें वेट गिवन है कितना स्टूडेंट, 49 ग्राम, और हमें निकालना है क्या, नंबर ऑफ molecules निकालना है। तो पहले मोल्स निकालेंगे, डिवाइड करेंगे मॉलिकुलर वेट से 98 से, तो मोल्स कितने आ गए स्टूडेंट, 1/2। तो मोल्स 1/2 आ गए, तो molecules कितने होंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, एन ए से। तो क्या मिल गया हमें, नंबर ऑफ molecules या नंबर ऑफ molecules मिल गया किसके, H two S O four के, करेक्ट स्टूडेंट। फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं, calculate the moles and weight of 5.6 into ten to the power twenty three molecules of N A O H, correct. तो यहाँ पे क्या हमें मोल्स निकालना है और क्या निकालना है, वेट निकालना है इन 5.6 into ten to the power 23 molecules of N A O H given है। तो क्या करेंगे स्टूडेंट हम, हमें इस बार नंबर ऑफ molecules गिवन है, तो क्या गिवन है वो 5.6 into ten to the power 23। हमें क्या निकालना है, मोल्स और वेट। तो मोल्स कैसे निकलेगा, डिवाइड कर देंगे 6.02 into ten to the power 23 से, तो क्या निकल जाएगा, मोल्स। और मोल्स जितने आएंगे उसको मल्टीप्लाई कर देंगे किससे स्टूडेंट, मॉलिकुलर वेट से ऑफ एन ए ओ एच, कितना 40, तो हमें क्या मिल जाएगा, वेट मिल जाएगा, correct, clear student. Sixth question है, calculate the number of atoms of carbon, hydrogen and oxygen present in 90 gram of C six H twelve O six. Clear. तो रिपीट करो question, calculate the number of atoms of carbon, hydrogen, oxygen present in 90 gram of C six H twelve O six. तो हमें क्या गिवन है स्टूडेंट, वेट गिवन है और हमें नंबर ऑफ एटम्स निकालने हैं। तो वेट कितना गिवन है, 90। तो पहले हम मोल निकाल लेंगे, तो C six H twelve O six का जो मॉलिकुलर वेट कैलकुलेट करेंगे स्टूडेंट तो वो आएगा 180। तो मोल्स कितने आ गए स्टूडेंट, 1/2। तो मोल से हम क्या निकालेंगे, मॉलिक्यूल मल्टीप्लाई कर दें किससे, एन ए से। तो ये तो क्या आ गए student, N A by two, तो molecules आ गए किसके, C six H twelve O six के, ग्लूकोज के, राइट। और अगर हमें अब कार्बन एटम निकालना है तो एक मॉलिक्यूल में कितने carbon atom student? Six carbon atom है, तो इतने मॉलिक्यूल में कितने होंगे? एन ए बाई टू में मल्टीप्लाई किसे कर देंगे? सिक्स, तो ये क्या हो गए? कार्बन एटम हो गए स्टूडेंट इतने। सिमिलरली अगर हाइड्रोजन एटम होंगे तो one by two into N A किससे मल्टीप्लाई कर देंगे? ट्वेल्व से, तो कितने हाइड्रोजन एटम आ गए। सिमिलरली जो ऑक्सीजन एटम होंगे वो कितने होंगे student? One by two into N A तो मॉलिक्यूल्स थे, इंटू कितने एटम्स? सिक्स, तो ये क्या आ गया? नंबर ऑफ एटम्स ऑफ क्या आ गए? ऑक्सीजन के। क्लियर स्टूडेंट, राइट। तो हमने सारी क्वेश्चन को सॉल्व किया with help of this diagram. तो डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको बहुत हेल्प करेगा कन्वर्जन में या solving the problem related to mole. Correct student, I hope आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं। Correct student.